नमस्कार। नाटक और रंगमंच के पारस्परिक संबंधों पर प्रकाश डालिए। दूसरे शब्दों में नाटक और रंगमंच के अंत संबंध पर प्रकाश डालिए। संस्कृत काव्य परंपरा अथवा नाट्य परंपरा में नाटक एक विशेष प्रकार का काव्य है, जिसे दृश्य काव्य की संज्ञा दी गई है और काव्येषु नाटकं रम्यम कहकर उनकी विशेषता रेखांकित की गई है। दूसरे शब्दों में यह कहा जा सकता है कि जो रचना श्रवण द्वारा ही नहीं, अपितु दृष्टि द्वारा भी दर्शकों के हृदय में रसानुभूति कराती है, उसे नाटक या दृश्य काव्य कहते हैं। नाट्य लेखन से लेकर रंगमंच पर उसकी प्रस्तुतिकरण तक कई कलाओं का संश्लिष्ट रूप लेकर अखंड सत्य, काव्यात्मक सौंदर्य की विलक्षण सृष्टि करता है। इसकी प्रमुख विशेषता है कि आस्वादन और संप्रेषण दोनों साथ साथ चलते हैं। इसके अधीनस्थ अनेक प्रकार के भावों, अवस्थाओं, रसों, क्रियाओं के अभिनय तथा कर्म द्वारा संपूर्ण समाज को सुख शांति बांटने वाला यह काव्य एक विलक्षण कृति के श्रेणी में आता रहा है। यही कारण है कि आचार्य भरत ने नाट्यशास्त्र के प्रथम अध्याय में नाटक को तीन लोकों के विशाल भावों का अनुकीर्तन तथा ज्ञान, शिल्प, योग, विद्या, कर्म का भंडार बताया और उन्होंने लिखा, न तज्ज्ञानं न तच्छिल्पं न स विद्या न स कला न स योगो न तत्कर्म नाट्यस्मिन् अन्य दृश्यते। भारत में प्राचीन काल से नाटक एवं रंगमंच का घनिष्ठ संबंध रहा है। नाटक इसलिए लिखे जाते थे कि उसका रंगमंच पर अभिनय किया जा सके। स्पष्ट है कि नाटक के साथ साथ रंगमंच का भी उदय हुआ होगा। प्राचीन नाटकों में आए रंग निर्देश निर्देश इस बात को प्रमाणित करते हैं कि नाटक के साथ ही रंगमंच की कल्पना की गई। संस्कृत काल में रंगमंच का गौरवपूर्ण इतिहास रहा, किंतु बदलती सामाजिक राजनीतिक परिस्थितियों में नाटक एवं रंगमंच का उत्तरोत्तर उत्तरोत्तर ह्रास होता गया। हमारे देश में संस्कृत के साहित्य नाटकों का अभिनय राजप्रसादों तक ही प्राय सीमित था। यही कारण है कि जनरुचि से दूर होने के कारण उसमें विशेष परिवर्तन नहीं हुआ, उसका विशेष विकास नहीं हो पाया। आचार्य भरत मुनि का मानना है कि नाट्य शास्त्र में केवल नाटक रचना के नियमों का ही आकलन नहीं होता, अपितु अभिनेता, रंगमंच और प्रेक्षक इन तीनों तत्वों की पूर्ति के साधनों का विवेचन भी होता है। उन्होंने नाट्यशास्त्र के रंगमंच, अभिनेता, अभिनय, नृत्य, गीत, वाद्य, अवनिका, प्रकाश योजना, दर्शक, दस रूपक और रस निष्पत्ति से संबंधित संपूर्ण तथ्यों का विवेचन विश्लेषण किया है। उन तथ्यों के आधार पर यह सिद्ध होता है कि नाटक की सफलता केवल लेखक की प्रतिभा पर आधारित नहीं होती, बल्कि विभिन्न कलाओं, कलाकारों, रंगमंच पर अभिनेताओं या कलाकारों की अनुकूल प्रस्तुति व सम्यक सहयोग से ही होती है। जहाँ तक रंगमंच का प्रश्न है, इस संबंध में यह कहा जा सकता है कि रंगमंच वह मंच है जिस पर प्रेक्षकों अथवा दर्शकों के सम्मुख नाटक का अभिनय प्रदर्शित किया जाता है। भरत मुनि के अनुसार नाटक एक वेद, पंचम वेद है और प्रेक्षागृह की स्थापना एक यज्ञ है। प्रेक्षागृह अथवा रंगमंच के मुख्यतः चार भाग होते हैं। नेपथ्य, जिसको रंगपीठ कहते हैं, पार्श्व या पक्ष, जिसको रंग शीर्ष कहते हैं या रंगमंच कहते हैं, दृश्य सामग्री, ये दृश्य सामग्री वह है जो रंगमंच पर रखा हुआ होता है, आर्टिफिशियल होता है, आवश्यकता अनुसार उसके स्थान परिवर्तन किए जाते हैं, उसको हटाया जाता है, उसको लाया जा सकता है, जैसे कुर्सी, मेज, कृत्रिम वृक्ष, पर्वत, भवन इत्यादि। और चौथा है मंच का अग्रभाग, जो प्रेक्षकों को मंच से करता है। काव्यशास्त्री डॉक्टर भगीरथ मिश्र ने लिखा कि शास्त्र के अनुसार विश्वकर्मा ने प्रेक्षागृह अथवा रंगमंच की तीन प्रकार की स्थितियाँ निश्चित की है। पहला विकृष्ट, जिसे श्रेष्ठ श्रेणी का ये रंगमंच था और जिनके विषय में उन्होंने जो आ, आकार दिया है वह है विकृष्ट का, जिसमें यूँ कहा जा सकता है कि आप देखें ये 108 हाथ अथवा एक सौ बासठ फीट, एक सौ बासठ फीट का ये आकार का होता है। पूर्व रंग, जिसको आप देखेंगे कि यह जो भाग है वो एक प्रकार से है ना देवाल, मूलतः ये विकृष्ट देवालियों में प्रथम प्रकार के रंगमंच का प्रयोग होता रहा है। यह लंबा आकार का होता है, देवालियों के लिए प्रमुख रहा है। देवतुल्य जन को ही अभिनय प्रस्तुत करने का अधिकार होता है। दूसरा है चतुरस्थ अथवा मध्यम, तो ये मध्यम प्रकार के हैं, जिसमें आप देखें कि ये 96 छियानवे फीट लंबा और छियानवे फीट चौड़ा इसका आकार होता है। बीच में रंगपीठ होते हैं और रंग रंग शीर्ष होते हैं, जहाँ अभिनेता रंगपीठ में अभिनेता सजने का काम करता है, संवरने का काम करता है। वहाँ निर्देशक होते हैं, सूत्रधार होते हैं और रंग शीर्ष पर जहाँ अभिनेता अभिनय करते हैं। इस संबंध में यह माना जाता है कि मूलतः ये राजगृहों में इसकी व्यवस्था हुआ करती थी, इसे उत्तम माना गया है। प्रेक्षागृह में बैठे दर्शक सहजता से वाद्य, गीत, संवाद, सूत्र से जुड़े हुए होते थे और नेपथ्य और आधे भाग जो है रंग शीर्ष कहलाता था, अभिनय स्थल जिसको रंगमंच भी हम उसे कह सकते हैं। और तृतीय है त्रियस्त रंगमंच साधारण जानों के लिए ये तैयार किया जाता था। ये त्रिकोणात्मक होते हैं और ये त्रिकोणात्मक आप इसे देखेंगे, ये त्रिकोणात्मक और यह जो भाग है यहाँ ये नेपथ्य है, ये रंगमंच है और इस स्थान पर प्रेक्षागृह में लोग बैठे हुए नाट्य का दर्शन करते हैं, रसास्वादन प्राप्त करते हैं, अभिनेताओं के द्वारा प्रस्तुत अभिनय का आनंद प्राप्त करते हैं। तो ये अपना इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि रंगमंच अथवा थिएटर वह स्थान है जहाँ नृत्य, नाटक, खेल, संवाद, अभिनय आदि प्रस्तुत होते हैं। रंगमंच शब्द रंग और मंच दो शब्दों के योग से बना है। रंग शब्द का अभिप्राय है कि दृश्य को आकर्षक बनाने के लिए दीवारों, छतों, पर्दों पर विविध प्रकार की चित्रकारी की जाए। अभिनेताओं की वेशभूषा साज सज्जा में भी विविध मनोरंजक रंगों का प्रवेश किया जाए। रंगमंच का तल फर्श से ऊंचा हो, ऊंचा रखा जाए ताकि दर्शकों को अभिनय देखने।